नमस्कार दोस्तों, Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। और दोस्तों आईयूपीएसी नामकरण की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम ईथर समूह के आईयूपीएसी नामकरण को देखेंगे दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि ईथर समूह का पहचान क्या है दोस्तों। तो आर ओ आर ओ दोस्तों दोनों सम, दोनों ओर एल्किल समूह जुड़ा रहेगा। आर का मतलब होता है एल्किल समूह और ओ मतलब ऑक्सीजन बीच में जुड़ा रहेगा दोस्तों। कहने का मतलब यदि इसका आप ट्रिक से याद करें तो आर ओ आर रोर। दोस्तों यदि रोर है तो समझ जाइए ईथर है। कहने का मतलब एल्किल समूह के बीच में यदि ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है तब यह हमारा ईथर कहलाएगा दोस्तों। चलिए इसका हम आईयूपीएसी नामकरण देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसका कुछ नियम चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। जैसे आईयूपीएसी नामकरण करते समय एल्केन के एन के स्थान पर ऑक्सी लगाकर, एन के स्थान पर हमें ऑक्सी लगाना है और दूसरे एल्केन का नाम लिखना है। पहले एल्केन में एन के जगह ऑक्सी लगाना है और दूसरे एल्केन का फिर नाम लिखना है। लेकिन दोस्तों इतना याद रहे कि एल्केन समूह में जो कार्बन की संख्या अधिक रहेगा उसमें हम ऑक्सी नहीं लगाएंगे। कहने का मतलब जिसमें कार्बन की संख्या कम रहेगी उसमें ऑक्सी का प्रयोग करेंगे और जिसमें कार्बन अधिक रहेगा उसका हम एल्केन समूह लिखेंगे। पुनः एक बार नाम, नियम क्या है दोस्तों कि आईयूपीएसी नामकरण लिखते समय एल्केन के जगह एन के जगह पर ऑक्सी लगाकर हम दूसरा एल्केन का नाम लिखेंगे और दूसरा एल्केन जो लिखेंगे उसमें कार्बन की संख्या अधिक होनी चाहिए। कहने का मतलब ऑक्सी शब्द जो है हम उसी एल्केन समूह के साथ लगाएंगे जिसमें कार्बन की संख्या कम रहेगी दोस्तों। चलिए दोस्तों तो एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पर जुड़ा हुआ है C two H five, C two H five. यहाँ पर दोस्तों एथिल समूह है, यहाँ पर भी क्या है एथिल समूह है, इसलिए आप एथॉक्सी एथिल, यहाँ से क्या है एथिल से एथॉक्सी हो जाएगा क्योंकि ऑक्सी जोड़ना है दोस्तों। ये एथ क्योंकि दो कार्बन तो एथ, एथ में एथ, एन को हटाकर ऑक्सी तो एथॉक्सी, और दूसरा हमको नाम लिखना है एल्केन का तो ये है एथेन तो एथेन। दोस्तों आप कंफ्यूज मत होइए क्योंकि दोनों साइड यहाँ पर एथेन समूह ही है, इसलिए हम कहीं से भी नाम लिख सकते हैं। अब दूसरे एग्जाम्पल में आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। जैसे सी थ्री एच सेवन है और सी टू एच फाइव है, यहाँ आपको देखना है कि कार्बन की संख्या किसमें अधिक है, तो कार्बन की संख्या इसमें, तो इसमें ऑक्सी आपको नहीं जोड़ना है। कार्बन की संख्या किसमें कम है, इसमें कार्बन की संख्या कम है, इसमें आपको ऑक्सी जोड़ना है दोस्तों। एथेन से एन हटाइए और एन के जगह ऑक्सी तो एथॉक्सी, और फिर देखिए दोस्तों प्रोपेन है तीन कार्बन का तो प्रोपेन, बिल्कुल इजी। तीसरा नंबर आप देखें दोस्तों, सी एच थ्री ओ है, ठीक है, और सी थ्री एच सेवन है। अब आपको देखना है कि कार्बन की संख्या किसमें कम है, तो ये देखो मेथ है, तो मेथ में ऑक्सी जोड़ दो तो मेथॉक्सी हो जाएगा, और यहाँ पर तीन कार्बन है तो प्रोपेन, तो मेथॉक्सी प्रोपेन हो जाएगा, ठीक है। यदि हम अगले एग्जाम्पल की बात करें तो सी एच थ्री है, सी टू एच फाइव है, यहाँ पर एक कार्बन है तो मेथ से हो जाएगा मेथॉक्सी, यहाँ पर दो कार्बन है तो ये एथ से हो जाएगा एथीन। जिसमें कार्बन की संख्या कम रहेगी उसमें ऑक्सी जोड़ना है, और जिसमें कार्बन की संख्या अधिक, अधिक रहेगी उसे सीधे एल्केन के रूप में लिख देना है। तो इस प्रकार दोस्तों आज हमने ईथर समूह के IUPAC नामकरण देखा। दोस्तों IUPAC नामकरण आप क्रम से देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप क्रम से देखें। और दोस्तों अभी सिंगल केवल एक एक हम क्रियात्मक समूह के बारे में चर्चा कर रहे हैं, फिर हम जब दो या दो से अधिक क्रियात्मक समूह एक ही कार्बन श्रृंखला के साथ जुड़ा रहेगा उनके बारे में भी हम बृहद चर्चाएं करेंगे। दोस्तों बस आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और आपको केमिस्ट्री में जो भी संबंधित परेशानी हो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर विधिवत आप उसे अध्ययन कर सकते हैं। हम धीरे-धीरे करके पूरा सिलेबस कवर करा रहे हैं। दोस्तों यदि इसका सामान्य नाम देखा जाए तो सामान्य नाम कैसे देखते हैं, जैसे यहाँ पर एथिल है, ये भी एथिल है, तो दो एथिल है तो डाई, और एथिल है तो एथिल, और ईथर है तो डाई एथिल ईथर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ की यदि बात करें तो यहाँ पर सी थ्री एच सेवन है, सी टू एच फाइव है। अब इसमें देखना है कि जिसमें कार्बन की संख्या अधिक है, जैसे इधर प्रोपिल तो इधर प्रोपिल लिखना है, ठीक है, और फिर ये क्या है सी टू एच फाइव, ये क्या है एथिल है तो प्रोपिल हो जाएगा, फिर एथिल हो जाएगा और ईथर। इस तरह इसमें देखें दोस्तों तो पहले आपको अधिक कार्बन वाला देखना है तो प्रोपिल हो जाएगा, मेथिल हो जाएगा, ईथर हो जाएगा। यहाँ पर यदि बात करें दोस्तों तो अधिक कार्बन वाला देखना है तो क्या हो जाएगा, एथिल हो जाएगा, मेथिल हो जाएगा, ईथर हो जाएगा। ये सामान्य नामकरण है दोस्तों, सामान्य नामकरण आप अपने से बना लें। इसका नाम डाइएथिल ईथर, इसका प्रोपिल एथिल ईथर, इसका प्रोपिल मेथिल ईथर, इसका एथिल मेथिल ईथर, इस प्रकार इनका सामान्य नामकरण। इस प्रकार आज हमने दोस्तों, आज हमने ईथर समूह का IUPAC नामकरण देखा। इसका पहचान है R O R. R O R dash का मतलब ये है दोस्तों, यदि आर के जगह यहाँ सी टू एच फाइव है, यहाँ सी थ्री एच सेवन है, कहने का मतलब एल्किल समूह में कुछ डिफरेंस है, इसलिए आर डैश लिखा है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और हमारे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारे इस चैनल में बने रहिए। आपको जो भी परेशानी हो कमेंट जरूर करिए दोस्तों, हम कोशिश करते हैं कि आपको वीडियो अपलोड कराएं और आपकी समस्याओं को दूर कर सकें। धन्यवाद।